प्रडवास तस्वक्त की बड़ी खावार आज फरदवास दोरे पर पहुचेंगे सी एम मनोह लान पीजोपी की कारले अटल कमल का करेंगे उधघाटन पड़ी खावर बड़ी जानकारी शाम करीब चार बचे होगा पीजोपी कारले का उधघाटन प्रदेश वद्याख शोपी धनकड कारिक्रम में शामिल होंगे और उनके अलावा केंद्रे राज्य मंतरी सिशनपल गूजर भी प्रोग्रेम में हिस्सा लेंगे कैबिनेट मंतरी मूलचन शर्म और कई विदायत भी रहेंगे मौजूद तो उस वक्त की बड़ी खबर से आपको रुबरू करवा रहे है सियम मनोह लाल का फर्दवाद दोरा है जहाँ पर सियम मनोह लाल बीजोपी के कारले अटल कवल का उद्धाटन करने वाले है शाम करीब चार बजे बीजोपी कारले का उद्धाटन किया जोएगा प्रदेश वद्यक शोपी धनकड कारिकरम में शामिल होंगे उनके रावा केंदर राज्य मंतरी प्रिशन पर्ग गूजर भी इसका हिस्सा बनेंगे कैबिनेट मंतरी मूल्चन शर्मा भी जुरान मौजूद रहेंगे और कई विदायक भी मौजूद रहेंगे और इसी खबर पर जानकारी के लिए हमारे संबाराता राजिंद्र जोड़ चुके है राजिंद्र सीएम मनुहा लालकाज फर्दबाद दोरा है जहां पर सीएम बीजेपी के कारले अटल कमल का उद्गाटन करने वाले है क्या कुछ खास रहने वाला है इस दुरान और लाल की मौझूद की में और कहीं न कहीं इसको लेकर बीजेपी के कारे करताम में खासा उप्सा दिखाई दे रहा है और बात करें तो यहां पर जो बड़े नेता हैं उन्हें केंद्रिय मंत्री के संब्वाल गूजर कैबिट मंत्री मौहुल चान शर्मा और इसके लाबा जो तमाम दिखायक हैं वो यहां पर मौझूद रहने वाले हैं और कहीं न कहीं आदी से ही वहां पर जो बड़े नेता हैं यहां पर आएंगे वो यहीं पर मीटिंग वगेरा और सबी जो कारेकरता की मीटिंग होती है या जो भी बीजेपी कारेले में बीजेपी से संब्वेट जो भी काम होगा वो यहां पर आकर नोग करवा भी सकते हैं और अपनी तिकायत या अन्ने जो काम है वो यहां से आप तरह सकते हैं पुरा उसके लिए यहां पर प्रबंद किया गया है और लगातार यहां पर जो बैठना शुरूर हो जाएंगे शुक्रिया राजिंद्र धहिया आपका तमाम जौनकारी के लिए बड़ी ख़बर शाम करीब चार बजे होगा बीजोपी कारले का उद्गाटन सीएम बनुहलाल का फर्दवाद दोरा है जहाँ पर सीएम बीजोपी की कारले अटल कमल का उद्गाटन करने वाले हैं प्रदेश अध्यक शोपी दंकड भी कारिकरम में शामिल होंगे केंद्र राज्य मंत्री किशनपाल कूजर भी प्रोग्राम महिस्सा लेंगे उनके रावा केंद्र मंत्री मूल्चन शर्मा और काई विधायक भी मौजूद रहेंगे किस्या मनुहलाल आज फर्दवाद दोरे पर पहुचेंगे फर्दवाद ने बीजोपी कारले अटल कमल का उद्गाटन किया जाएगा